हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों को सैमसंग के एक नए सीरीज़ के बारे में बताने वाला हूं जिसकी डिटेल्स यहां पर निकल के सामने आ चुका है और बताया जा रहा है कि इस सीरीज़ का पहला स्मार्टफोन चाइना के अंदर यहां पर सैमसंग लॉन्च करने वाला है और इंडिया में क्या इसी नाम से आएगा या फिर आप लोगों को अलग सीरीज में अलग नाम से देखने को मिलेगा, तो सभी कुछ मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ क्योंकि कुछ डिटेल्स यहाँ पर निकल के सामने आया है और इस डिटेल को अगर आप लोग देखेंगे तो फ़ोन का जो स्पेसिफिकेशन है वो काफ़ी बेहतरीन है, लेकिन क्या ये स्मार्टफोन सैमसंग इंडिया के अंदर भी लॉन्च करेगा, इन सभी बातों को हम लोग डिटेल में जानेंगे और देखेंगे कि भाई ये स्मार्टफोन सैमसंग इंडिया के अंदर लॉन्च करता है या फिर नहीं करता है। तो सैमसंग के दो नए मिस्टीरियस स्मार्टफोन के डिटेल्स यहाँ पर निकल के सामने आया है। पहला स्मार्टफोन है सैमसंग का C55 और दूसरा स्मार्टफोन है सैमसंग का Y55। अभी जहाँ तक देखा जाए तो C55 और Y55 दोनों ही स्मार्टफोन सेम है, बस अलग अलग सीरीज में अलग अलग नाम से यहाँ पर सैमसंग लॉन्च करेगा। बताया जा रहा है कि सैमसंग चाइना के अंदर Y55 के नाम से लॉन्च करेगा, लेकिन ग्लोबल मार्केट में सैमसंग C55 के नाम से अपना वो स्मार्टफोन को यहाँ पर लॉन्च करने वाला है। अगर फ़ोन के स्पेस की हम लोग बात करें तो फ़ोन का जो स्पेस है वो काफ़ी बेहतर है और डेफिनेटली जिस प्राइस सेगमेंट में सैमसंग इसे लॉन्च करेगा मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छा रिजल्ट लोगों को मिलेगा और लोग इन स्मार्टफोन को यहाँ पर पसंद करेंगे, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को मिलेगा सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंचेस का एक टेन एटी पी OLED screen. यहाँ पर आप लोगों को सैमसंग OLED display provide करने वाला है C55 या फिर आप लोग कह सकते हैं कि Y55 में। यहाँ पर आप लोगों को कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन मिलेगा, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट होगा, ओवरऑल डिस्प्ले काफ़ी बेहतर होने वाला है। क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन सेवन एस जेन two का प्रोसेसर मिलेगा जो कि फोर नैनोमीटर के ऊपर बना हुआ है, यानी कि जो परफॉर्मेंस है वो भी इस फोन का काफ़ी कमाल का यहाँ पर होने वाला है। तो जो वाईफाई सर्टिफिकेशन साइड में निकला है और बैटरी का जो डिटेल्स है वो बताया जा रहा है कि अड़तालीस सौ पचासी एम एच का यहाँ पर बैटरी होगा, यानी कि राउंड फिगर में आप लोग समझ सकते हैं कि पाँच हज़ार मिली एम्पियर की बैटरी मिलेगा और 45 वाट का आप लोग को चार्जर सैमसंग इस स्मार्टफोन में प्रोवाइड करने वाला है। 50 मेगापिक्सल का आप लोगों को ट्रिपल कैमरा का सेटअप मिलेगा और 32 मेगापिक्सल का आप लोगों को सेल्फी कैमरा यहाँ पर मिलने वाला है। तो जो फ़ोन के स्पेसिफिकेशन है वो काफ़ी ज़बरदस्त है, लेकिन चाइना के अंदर इस इस स्मार्टफोन को लॉन्च किया जाएगा Y55 के नाम से और ग्लोबल मार्केट में इस स्मार्टफोन को लॉन्च किया जाएगा C55 के नाम से। बहुत सारे जो पुराने सैमसंग के कस्टमर हैं उनको पता है कि सैमसंग के पहले सी सीरीज आते थे, मतलब 2017 के बाद सैमसंग ने सी सीरीज़ के अंदर कोई स्मार्टफोन लॉन्च नहीं किया, लेकिन पहले आप लोगों को सी सीरीज़ के स्मार्टफोन देखने को मिलता था। तो कहीं ना कहीं 2024 में भी सैमसंग सी सीरीज़ को रीलॉन्च करेगा और कहीं ना कहीं सी सीरीज़ मिक्सचर है मिड रेंज सीरीज़ का और फ्लैगशिप सीरीज़ का, क्योंकि बहुत अच्छे फीचर्स सैमसंग अपने सी सीरीज़ के अंदर प्रोवाइड करता था पहले भी और अब भी जहां तक लग रहा है कि आपको अच्छे फीचर्स ही यहां पर सैमसंग प्रोवाइड करने वाला है। तो ओवरऑल काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है, नए नए डिटेल्स यहाँ पर निकल के सामने आ रहे हैं। तो कुछ ही दिनों के अंदर ये पूरा जो मामला है वो क्लियर हो जाएगा। तो अगर आप लोग अभी कोई अच्छा स्मार्टफोन लेने का सोच रहे थे तो मैं बोलूँगा कि एटलीस्ट जनवरी का मंथ अभी रुक जाइए, फरवरी के एंड तक आप लोगों को मिल जाएगा, क्योंकि एस सीरीज़ के भी नए स्मार्टफोन्स आएंगे, एम सीरीज़ के भी नए स्मार्टफोन्स आएंगे, तो उस टाइम आपको नए ऑप्शंस देखने को मिलेगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए ताकि बाकी लोगों तक भी ये वीडियो पहुंच जाए, उन तक भी ये जानकारी पहुंच जाए, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.